सपने वो नहीं होते जो नींद में देखे जाते हैं, सपने वो होते हैं जो आपको सोने नहीं देते हैं। Myself Sandeep Chaudhary, team chemistry. आज हम फिजिकल CHEMISTRY के सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। दंगल है 6। आपको 10 दंगल दिए गए हैं। इस 10 दंगल को अगर आप ढंग से पढ़ लेते हैं, CLC के द्वारा दिए गए इस दंग, 10 दंगल में जितने भी टाइप के क्वेश्चन बन सकते थे, जो भी NEET में पूछे जाते हैं, सटीक उसी टाइप के पेपर बनाए जा रहे हैं। अगर आप इस 10 दंगल को अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो आप इजीली सिलेक्शन आपका करवा सकते हैं। अगर आपको अभी भी लगता है कि आपकी तैयारी अच्छे से नहीं हुई, पहली बात तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हुई होगी, फिर भी अगर कहीं पर आपको लग रहा है तो आप इस 10 दंगल को बहुत अच्छे से, अच्छे मन से आप इनको पूरा सॉल्व कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो लेट्स हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। 8 gram of oxygen has the same number of molecule as in 8 gram oxygen में उपस्थित अणुओं की संख्या निम्न में से किसके समान है? देखो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पूछा आपसे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स देखिएगा क्या होता है। Number of molecules, number of molecules equal to होता है मोल इंटू आवोगाद्रो नंबर, ये होता है मोल इंटू आवोगाद्रो नंबर। तो अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात करें, अगर मोल्स के नंबर सेम है तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स वो भी आपको सेम मिलेंगे। देखिएगा फर्स्ट की बात करें, 8 ग्राम ऑक्सीजन ये आपको दे रखा है, तो सबसे पहले हम इसके मोल कैलकुलेट करते हैं। मोल क्या होगा? Given mass upon molecular mass. Mole का ही फॉर्मूला है, गिवन मास, और मास किसमें लिया जाता है? ग्राम्स में, अपॉन इट्स मॉलिक्यूलर मास और मॉलिक्यूलर वेट। कितने ग्राम ऑक्सीजन है? 8 ग्राम। मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है? 32। तो कितना आपके पास में, कितने मोल हुए? 1/4। तो यहां पे जिसके पास में 1/4 मोल है उसके मॉलिक्यूल्स और ऑक्सीजन है इसके मॉलिक्यूल्स इक्वल होंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं, फर्स्ट वाले देखते हैं। 11 gram carbon dioxide, carbon dioxide उसका 11 ग्राम दे रखा है, तो इसका मोल आप कैलकुलेट करोगे, गिवन मास 11, मॉलिक्यूलर मास कितना होता है 44, then mole 1/4। तो यहां पे 1/4 मोल है, इसके भी कितने मोल आ रहे हैं? 1/4। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स 1/4 Na, इसका भी कितना हुआ? 1/4 Na। तो जहां पर नंबर ऑफ मोल्स इक्वल होते हैं वहां पर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी आपको इक्वल मिलते हैं। तो कौन सा हुआ? फर्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा, next one, how many moles of methane are required to produce 22 gram carbon dioxide after combustion? ये आपको एक कंबशन दे रखा है, मेथेन का कंबशन दे रखा है, इसमें ये दे रखा है, देखो ये मेथेन की कंबशन की रिएक्शन लिख रखी है, CH4 2O2, ये कन्वर्ट हो रहा है CO2 plus 2H2। इसमें पूछा मेथेन है, इसके कितने मोल की रिक्वायरमेंट है कि यहां पर कंबशन पे CO2 कितना बन रहा है? 22 ग्राम। हम ये जानते हैं स्टोइकियोमेट्री को कभी भी ग्राम्स की टर्म में नहीं पढ़ा जाता, तो उसको हम किस की टर्म में कन्वर्ट करेंगे? मोल के टर्म में। तो आप देखो 22 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड गिवन है, तो मोल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड क्या होगा? तो देखेंगे mole of carbon dioxide given mass upon molecular mass, mass given है 22, मॉलिक्यूलर मास होता है 44, तो मोल कितना हुआ? 1/2।
ये बैलेंस रिएक्शन आपको गिवन है। देखो मेथेन इसका अगर 1 मोल होगा तो CO2 इसका भी कितना मोल प्रोड्यूस होगा, 1 मोल। और इसका प्रोड्यूस कितना हो रहा है, हाफ मोल प्रोड्यूस हो रहा है, 0.5 मोल प्रोड्यूस हुआ। It means methane है, इसके कितने मोल लिए गए हैं, 0.5 mole, 0.5 mole. Which one, second. Clear भाई? नेक्स्ट देखिएगा, if four, uh, 40 liter of a gas is stored under a pressure of 150 atm at 300 Kelvin, how many moles of gas are present in cylinder? यहाँ पे देखिए, यदि एक गैस को 40 लीटर को 150 एटीएम तथा 300 केल्विन पर एकत्रित किया जाता है तो सिलेंडर में गैस के मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखो हम क्या लगाएंगे, PV equal to nRT। हम ये जानते हैं PV equal to क्या होता है, nRT। मोल्स हमें पूछा है, N equal to क्या लिखोगे, PV upon RT। Pressure, pressure कितना गिवन आपको, 150 एटीएम। वॉल्यूम कितना आपको गिवन है, 40 लीटर। R, R की value atmosphere litre mole inverse kelvin inverse, इसमें आर की वैल्यू देखते हैं कितना आता है, 0.0821 और टेम्परेचर यहाँ पे कितना है, 300 केल्विन। और इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। बेटा एक चीज याद रखिएगा, आर की वैल्यू अगर सोल्व करते हैं 1/12 भी लिख लेते हैं हम, लेकिन ये ध्यान रखना 0.0821 और 300 है, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन अगर एग्जैक्ट देखते हो तो ये आता है 22.4, अ, 24.6 आता है, सॉरी। तो और NEET एग्जाम में ज्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो 300 केल्विन का ही पूछा जाता है, तो डायरेक्ट आप इसको याद रख सकते हो, 150 मल्टीप्लाई 40 24.6, इसको इससे डिवाइड करते हैं तो ये आता है 224 मोल। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, सेकंड। नेक्स्ट देखिए, at higher altitudes water boils at temperature less than 100 degree centigrade because, जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं वाटर इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता जाता है। अगर अर्थ सरफेस पे देखें तो वाटर इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड। देखो ये हमारा अर्थ सरफेस है, चलो ये मान लेते हैं ये अर्थ सरफेस है, इसके ऊपर हम बात करें अर्थ सरफेस पे, तो आप लिक्विड है, ये अर्थ सरफेस मान रहे हैं यहाँ पे, ये अर्थ की बात कर लेते हैं, ये vapour pressure of liquid, vapour pressure of liquid, ये द्रव का वाष्प दाब है, और ये एक्सटर्नल प्रेशर है, या हम ये कह सकते हैं अर्थ सरफेस पे ये कितना होता है, 1 एटीएम।
एक लिक्विड है वो गैस में कब कन्वर्ट होगा? जब एक लिक्विड का वेपर प्रेशर गैस के वेपर प्रेशर के इक्वल हो जाता है। तो जैसे जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं प्रेशर बढ़ता जाता है, और जैसे ही लिक्विड है इसका वेपर प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर के इक्वल होता है तो ये बॉइल्स हो जाना होने लगता है, और इस टेम्परेचर का नाम दिया जाता है बॉइलिंग पॉइंट। और अर्थ सरफेस पे 1 एटीएम के रेस्पेक्ट में हम वाटर के लिए देखते हैं तो कितना मिलता है हमें 100 डिग्री सेंटीग्रेड। अब देखो जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं तो प्रेशर क्या होने लगता है, कम होने लगता है। तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो 1 एटीएम है, उससे क्या होगा, डिक्रीज। जब एक्सटर्नल प्रेशर डिक्रीज होगा तो उसके बराबर लाने के लिए रिक्वायर्ड टेम्परेचर है वो भी क्या होगा, कम। तो अब इसको वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड को वेपर प्रेशर ऑफ, अ, गैस के इक्वल करें, एक्सटर्नल प्रेशर के इक्वल करें, तो वहां पर पहले की कंपैरिजन में रिक्वायर्ड टेम्परेचर कम होगा। It means boiling point will decrease. तो क्या होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर is low. जैसे जैसे ऊपर जाते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होने लगता है। नेक्स्ट देखिएगा, देखो equal mole of benzene and toluene are mixed, the vapour pressure of benzene and toluene in pure state 700 and 600 mm of Hg respectively. The mole fraction of benzene in vapor state. तो देखो लिक्विड को और वेपर के साथ में रिलेट करते हैं। लिक्विड के अंदर हम अप्लाई करते हैं राउल्ट्स लॉ, और वेपर फेज के अंदर हम अप्लाई करेंगे, देखो राउल्ट्स लॉ है और डाल्टन लॉ, वेपर फेज में कौन सा आएगा, डाल्टन लॉ। इन दोनों को कंपेयर करते हैं। ये क्या बोलता है, ए है इसका वेपर प्रेशर, मैं ए यहां पे बेंजीन को बोल देता हूं, बेंजीन है इसको तो मैंने ए टर्म दे दिया और टोल्यून इसको मैंने बी टर्म दे दिया। तो यहां पे पार्शियल प्रेशर ऑफ ए, तो क्या लिखेंगे, पी not A x ए, ये होता है। और यहां पे ये किसके इक्वल होता है, Y A P total, Dalton के अकॉर्डिंग। राउल्ट्स जो, अ, मोल फ्रैक्शन लेता है वो लिक्विड फेज के अंदर लेता है, और डाल्टन जो वेपर प्रेशर लेता है या जो मोल फ्रैक्शन लेता है वो वेपर फेज में लेगा। तो यहां पे हमें कैलकुलेट करना वाई ए, तो Y A equal to P A naught X A upon P total. P total क्या होगा, P A naught X A plus P B naught X B, इन दोनों का सम होगा। ए हम मान रहे हैं बेंजीन को, तो देखो दोनों के मोल इक्वल है, तो इक्वल मोल होगा तो मोल फ्रैक्शन क्या होगा, जैसे वन वन मोल मान लेते हैं तो मोल फ्रैक्शन होता है सेल्फ के मोल अपॉन टोटल मोल। तो पी not a कितना हुआ, 700 इंटू मोल फ्रैक्शन, सेल्फ के मोल 1, टोटल मोल कितने हो गए 2। इसकी बात करोगे 700, सेल्फ के मोल 1, टोटल मोल 2। पी not be ये कितना होगा 600, सेल्फ के मोल 1 अपॉन 2। क्लियर हुआ? तो ये वाला आप आगे सॉल्व करोगे इसको तो देखो कितना आएगा, ये हुआ 350 ये हुआ 350 और ये वाला कितना हो गया 300, तो कितना हुआ 650। सॉल्व करते हैं, वैल्यू कितना है 0.54, कौन सा होगा 4। तो सिर्फ क्या ध्यान में रखना है, जहां पर भी गैसेस, अ, वेपर स्टेट आ जाए और लिक्विड स्टेट आ जाए तो वेपर के अंदर हम डाल्टन के अकॉर्डिंग करते हैं और राउल्ट्स के अकॉर्डिंग करोगे आप लिक्विड फेज के अंदर। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिएगा, next one, a compound is formed with 3 elements A, B and C. Elements और उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट दे रखी है। Thus possible formula of the compound is, compound का पॉसिबल फॉर्मूला क्या है? इन कंपाउंड्स पे कोई भी चार्ज नहीं गिवन है और हम ये जानते हैं किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर जितने भी एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं उन सबकी ऑक्सीडेशन स्टेट है, उनका सम उस पर प्रेजेंट चार्ज के इक्वल होता है। यहाँ पे न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो इनके सबका चार्ज जितने भी एलिमेंट है सबकी ऑक्सीडेशन स्टेट का सम किसके इक्वल होगा? जीरो के इक्वल। अब देखो फर्स्ट वाले पे ट्राई करते हैं, फर्स्ट वाले पे ट्राई किया तो देखो ए कितना है 2, तो 2 प्लस 2 कितना हो गया 4। बी पे कितना होता है 5, एक सी पे कितना चार्ज है माइनस टू, थ्री पे कितना हो गया माइनस सिक्स, और मल्टीप्लाई कितने से कर दोगे इसको 2 से, तो कितना हुआ प्लस फोर माइनस टू, तो कितना बच गया प्लस टू, तो ये वाला तो नहीं हुआ। अब हम सेकंड वाले पे ट्राई करते हैं, ए पे, ए के नंबर कितने 3, बस ध्यान इतना ही रखना है, मॉलिक्यूल के अंदर जितने एलिमेंट प्रेजेंट हैं सबके एटॉमिक, जितने भी एलिमेंट है उन सबकी ऑक्सीडेशन स्टेट है उसका सम मॉलिक्यूल पे प्रेजेंट चार्ज के इक्वल होगा। तो यहाँ पे देखो ए पे चार्ज, ए के पे कितना चार्ज है 2, तो 3 पे कितना हो गया 6। फिर बात करते हैं बी सी फोर, बी पे कितना चार्ज है प्लस फाइव, सी पे कितना माइनस टू, फोर है तो कितना हो गया माइनस एट, मल्टीप्लाई कितने से करोगे 2 से, कितना हुआ प्लस सिक्स, दोनों का डिफरेंस कितना हुआ minus three, multiply two, plus six minus six, कितना यार आ रहा है 0। ये कैलकुलेट करना, समझ आए? नेक्स्ट देखिएगा, total number of radial nodal plane node present in four S, four S में त्रिज्यीय नोड की संख्या क्या हो गई? देखो रेडियल नोड, रेडियल नोड होते हैं N minus L minus one, इसके इक्वल होते हैं। एन होता है यहाँ पे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, कितना हो गया 4, एल एजीमुथल क्वांटम नंबर, एस के लिए एल की वैल्यू कितनी होगी 0, माइनस वन, तो कितना आ गया 3, सेकेंड ऑप्शन।
नेक्स्ट देखिएगा, the value of KP upon KC will be equal for this reaction. देखो रिलेशन क्या होता है, केपी इक्वल टू होता है केसी आरटी की पावर डेल्टा एनजी, और डेल्टा एनजी क्या है, delta NG summation of N product minus summation of N reactant. Product में गैस के मोल माइनस रिएक्टेंट में गैस के मोल। प्रोडक्ट में कितना गैस का मोल है, 1, रिएक्टेंट में कितने, 2, difference minus one. Then KP upon KC RT की power delta NG, delta NG minus one, तो क्या लिख सकते हो आप, KP upon KC equal to 1 upon RT, first one. आगे चलते हैं, next 71, pH of 0.01 M barium hydroxide solution will be. Barium hydroxide solution इसकी पीएच कैलकुलेट करनी है। देखिएगा ये हमें दे रखा है बेरियम हाइड्रोक्साइड, इसको आयनाइज आपने किया, barium plus two, two O H negative, strong होता है, कंप्लीट डिसोसिएशन होगा, कितनी कंसंट्रेशन होगी सी, इसकी कितनी होगी टू सी। तो कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयन हमें किसके इक्वल मिल रही है, टू सी। वैल्यू रखो टू इंटू कंसंट्रेशन कितना है, ten to the power minus three. तो यहां पे हमें कैलकुलेट करना है पीओएच। पीओएच इक्वल टू क्या होगा, minus log concentration of hydroxide ion. तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, three minus log two, three minus log two, और लॉग टू है इसकी वैल्यू हमारे पास में कितनी आ रही है, पॉइंट थ्री जीरो, तो कितनी वैल्यू है टू पॉइंट सेवन। ये हमारे पास में आ गई pOH, and sum of PS and POS is equal to 14। तो दोनों का सम हमने किया, पीएच प्लस पीओएच कितना मिलता है 14, then pH equal to 14 minus pOH 2.7, तो कितना हुआ 11.3, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following will produce a buffer solution when mixed in equal volume. Equal volume में मिक्स करने पर कहां पर बफर सॉल्यूशन है ये मिलेगा आपको। देखो ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये हमारे पास में HCl। अमोनियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन जब हम HCl के साथ में यहां पे करवा रहे हैं तो यहां पे किसका फॉर्मेशन होगा, अमोनियम क्लोराइड और वाटर का फॉर्मेशन होगा। बफर के लिए कंडीशन क्या होती है, जैसे एसिडिक बफर हो तो वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में सॉल्ट होता है, बेसिक बफर है वीक बेस का स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ में सॉल्ट होगा। अब यहां पे देखो इसका पॉइंट वन मोल, इसका पॉइंट वन मोल, ये वाला क्या है? वीक, और, अ, ये वाला स्ट्रॉन्ग और ये वाला वीक, तो यहां पे पॉइंट वन, पॉइंट वन, तो कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन हो जाएगा। सेकंड की बात करेंगे, सेकंड में अमोनियम हाइड्रोक्साइड है वो कितना है? पॉइंट जीरो फाइव और ये कितना है? पॉइंट वन। तो जब रिएक्शन कंप्लीट होगी तो ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ये कंप्लीट हो जाएगा point one minus point zero five, तो रिमेनिंग कितना? पॉइंट जीरो फाइव। कौन रिमेन है? स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग एसिड और उसका सॉल्ट प्रेजेंट है, और बफर के लिए क्या होना चाहिए? वीक और उसके स्ट्रॉन्ग के साथ में सॉल्ट, तो ये वाला भी नहीं हुआ। ट्राई करते हैं थर्ड के ऊपर। देखो थर्ड में देखा इसका कितना मोल है? जीरो पॉइंट वन, इसका कितना मोल है? पॉइंट जीरो फाइव, ये कितना है? जीरो। लिमिटिंग रिएजेंट जो रिएक्शन में सबसे पहले कंज्यूम होता है वो लिमिटिंग रिएजेंट है। यहां पे देखो सबसे पहले कंज्यूम कौन होगा? जिसके मिनिमम मोल होते हैं, क्योंकि स्टोइकियोमेट्री सेम है। तो कितना होगा? ये कंज्यूम होगा point zero five minus point zero five, तो ये कितना कंज्यूम होगा? माइनस पॉइंट जीरो फाइव, कितना बचा? पॉइंट जीरो फाइव, ये कितना बन गया? पॉइंट जीरो फाइव। तो यहां पर देखो वीक बेस का स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ में सॉल्ट है, तो लास्ट में सॉल्यूशन में क्या बन रहा है? वीक बेस का स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ में सॉल्ट बन रहा है, यानी बेसिक बफर बन रहा है। तो कौन सा हो गया? Third one. नेक्स्ट देखिएगा, the enthalpy of solution of anhydrous copper sulphate and hydrated copper sulphate are minus six nine and plus ten respectively. Determine enthalpy of hydration of anhydrous CuSO4. देखिए कॉपर सल्फेट, इसको हमने एक्सेस वाटर में डाला और उसकी एंथैल्पी को माना डेल्टा एच, तो इसका सॉल्यूशन का फॉर्मेशन हुआ, ये इसका बन गया एक्वा सॉल्यूशन। हमने अगर इसको थोड़ा वाटर ऐड किया, कम अमाउंट में वाटर ऐड किया, तो इसका होता है hydration CuSO4 five S two. यहां पे इन्वॉल्व एनर्जी है, उसका नाम होगा हाइड्रेशन एनर्जी, इसको मैं डेल्टा एच वन लिख देता हूं। फिर जब इसको एक्सेस वाटर में डाला तो इसका भी क्या होगा? हाइड्रेशन, इसको मैंने बोल दिया डेल्टा एच। हेस लॉ क्या बोलते हैं कि ओवरऑल एंथैल्पी होती है वो स्टेप एंथैल्पी का सम होती है। तो हमारे पास में क्या है? डेल्टा एच किसके इक्वल होगा? Delta H one plus delta H two. यहां से हमें डेल्टा एच वन कैलकुलेट करना है, तो delta H one equal to delta H minus delta H two. Delta H इसकी वैल्यू कितनी है मेरे पास में? माइनस सिक्स नाइन, ये प्लस टेन थी तो माइनस टेन हुआ, तो कितना आ गया? Minus seven nine kilo joule per mole. तो कौन सा सही हो गया? First one.
नेक्स्ट देखिएगा, A solid is formed by two element P and Q. The element Q form cubic close packing and atom of P occupy one third of tetrahedral void. The formula of compound is. आपके पास में P और Q दो एलिमेंट है। Q कहां पर प्रेजेंट है? Q form करता है क्यूबिक क्लोज पैकिंग सीसीपी, और इसके अंदर नंबर ऑफ एटम कितने प्रेजेंट होते हैं? 4। P कहां पर प्रेजेंट होता है? टेट्राहेड्रल वॉइड्स के अंदर। टेट्राहेड्रल वॉइड्स के नंबर नंबर ऑफ एटम्स के डबल होते हैं, लेकिन वो कंप्लीट में नहीं प्रेजेंट है। कहां पे प्रेजेंट है? उसके 1/3 पार्ट में प्रेजेंट है। कहां पे होगा? 1/3। तो देखो P और Q का रेशियो आपने देखा, P कितना है? 8/3 और ये कितना है? 4। क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो P और Q का रेशियो क्या होगा? 8 रेशियो 12। 4 से कैंसिल करो तो कितना होगा? 4 2 और ये कितना होगा? 3। क्या गया? P2 Q3 ये होगा। तो फॉर्म टेट्राहेड्रल वॉइड्स होता है, नंबर ऑफ एटम्स के डबल है, एंड ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स होते हैं वो नंबर ऑफ एटम्स के इक्वल होता है। क्लियर हुआ ये बात? नेक्स्ट देखिएगा, Which of the following is an intensive properties? Intensive property वो होती है जो अमाउंट के ऊपर, साइज के ऊपर डिपेंड नहीं करती। तो सेल का ईएमएफ होता है वो अमाउंट और साइज के ऊपर डिपेंड नहीं करता। नेक्स्ट देखिएगा, ये देखो Zn, Zn plus two, Zn plus two, Zn, ये कंसंट्रेशन सेल है और इसके अंदर ये सॉल्ट ब्रिज के लेफ्ट साइड में लिखा हुआ एनोडिक कंपार्टमेंट होता है और राइट साइड में लिखा हुआ कैथोडिक कंपार्टमेंट होता है। एनोड पे होता है ऑक्सीडेशन। एनोडिक कंपार्टमेंट की बात करें, एनोड पे होगा ऑक्सीडेशन, तो इसमें क्या होगा? Zn convert होगा Zn plus two के अंदर, जिसकी कंसंट्रेशन कितनी है? C1। Cathode पे रिडक्शन होता है जहां पर Zn plus two जिसकी कंसंट्रेशन है C2, ये किसमें कन्वर्ट होगा? Zn में। ओवरऑल रिएक्शन के अंदर Zn plus two जिसकी कंसंट्रेशन है C2, ये कन्वर्ट हो रहा है Zn plus two जिसकी कंसंट्रेशन कितनी है? C1। तो सेल का ईएमएफ इसके लिए देखते हैं, E cell equal to E naught cell. E naught cell की वैल्यू कितनी होगी? जीरो कंसंट्रेशन सेल के लिए, minus point zero five nine one involve electron हो गए 2 लॉग प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट क्या होगा? C1 upon C2। अब देखो डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव कब होगी? डेल्टा जी इक्वल टू होता minus N F E cell. जब ई सेल है इसकी वैल्यू क्या हो? पॉजिटिव, तब डेल्टा जी की वैल्यू क्या होगी? नेगेटिव। तो ये वाला वैल्यू पॉजिटिव कब आएगी? जब C2 is greater than C1। तो ई सेल पॉजिटिव कब बनेगा? जब C2 is greater than C1। तो कौन सा हुआ? Third. Next, एक chemical reaction proceed in two the following steps. पहली फास्ट स्टेप है, सेकंड स्लो स्लो स्टेप है, फिर फास्ट स्टेप है। और हम ये जानते हैं स्लोवेस्ट स्टेप होती है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होती है, और उस रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में कोई भी ऊपर वाली रिएक्शन जो फास्ट रिएक्शन है उसका इंटरमीडिएट इन्वॉल्व हो रहा है तो उसको हम हटा देते हैं। देखिएगा ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, तो R equal to K concentration of X concentration of B, ये क्या दे रखा है टू ए और ये एक्स, इसको मैं मान लेता हूं कांस्टेंट फॉरवर्ड डायरेक्शन में के वन, बैकवर्ड में K two, and we know K one upon K two, concentration of product upon concentration of reactant. अब यहां पे देखो एक्स है, एक्स ऊपर वाली स्टेप का प्रोडक्ट इस वाले में रिएक्टेंट की तरह बिहेव कर रहा है, तो क्या हो गया इंटरमीडिएट, और इंटरमीडिएट को हम रेट एक्सप्रेशन में इन्वॉल्व नहीं करते। तो देखो एक्स को आपको हटाना है, तो एक्स को हटाओगे क्या लिखोगे एक्स की जगह K one upon K two, A है इसकी कंसंट्रेशन। तो देखिए क्या बन गया हमारे पास में R equal to K K one K two, ये तो रेट कांस्टेंट हो गया, और यहां पे क्या हुआ ए की पावर टू और बी, इसको ओवरऑल कांस्टेंट के लिख देता हूं मैं, तो आर इक्वल टू क्या हुआ के ए की power two B, R equal to K A to power B, A की पावर टू एंड बी। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट हम करते हैं the gold number of protective colloid A B C and D are given है respectively, the protective power of A B C D N. तो प्रोटेक्टिव पावर होती है, प्रोटेक्टिव पावर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है गोल्ड नंबर, तो जिसका गोल्ड नंबर जितना कम होगा उसकी प्रोटेक्शन की पावर उतनी हाई होती है। तो सबसे कम गोल्ड नंबर किसका आ रहा है पॉइंट जीरो जीरो फोर, ये किसका हो गया बी, उसके बाद में कितना आ रहा है पॉइंट जीरो फोर, ये किसका हो रहा है ए, फिर टेन आ रहा है ये किसका सी, और लास्ट में क्या आ जाएगा डी। तो ये था बेटा फिजिकल CHEMISTRY है, इसका सॉल्यूशन। हर चैप्टर को कवर किया गया था। NEET में बेटा इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, मन लगा के तैयारी करते रहिएगा, बहुत कम टाइम बचे हैं। अपने सपने को पूरे करने में आपके पास में छह से सात दिन, ये मान लो इतना ही टाइम आपके पास में बाकी है। आज दस तारीख होगी और सत्रह तारीख को आपको एग्जाम है, और सत्रह तारीख में जैसे ही पांच बज जाए आपके, जैसे आपका पेपर पांच बीस का मान लो, जैसे ही पेपर छूटे आपके चेहरे पे ये वो मुस्कान रहनी चाहिए कि आपका सिलेक्शन हो चुका है। और वो सिर्फ और सिर्फ संभव है जो भी आपको बताया गया, जो भी आपकी CLC ने आपको प्रोवाइड किया उसको आप लगातार पढ़ते आए हैं। और अभी भी आपके पास में जो भी डाउट रह जाते हैं तो आप नाइट कैंप में आके उसको सोल्व भी करते हैं। तो बस मन से मेहनत करती रहिएगा, मेहनत करने वालों की कभी भी हार नहीं होती। All the very best.
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC, team chemistry. आज अपन दंगल का पेपर यहाँ पे छठवां डिस्कस करने जा रहे हैं। एग्जाम ओरिएंट और फुल्ली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर था आपका। तो आइए देखते हैं 51 question. The IP first, second, third, fourth and fifth of an element are, मतलब एक एलिमेंट है उसके रेस्पेक्टिवली सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी यहाँ पे दे रखी है। The element is likely to be, इस प्रकार के क्वेश्चन में आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी स्टेबल इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन से इलेक्ट्रॉन निकलता है तो आयनाइजेशन एनर्जी अबनॉर्मली इंक्रीज हो जाती है। इसका मतलब जब भी आयनाइजेशन एनर्जी सडन इंक्रीज हो जाती है, उससे पहले के सारे इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल में थे तो वही उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखो ये आपकी fifth ionization energy sudden increase हुई है, बाकी ये बिल्कुल नियर बाई। इसका मतलब ये चार जो वैल्यूज हैं वो स्मॉल होने का मतलब है कि इसके पास आपके चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। तो सोडियम के पास वन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, इसके पास फोर होते हैं, तो ये आंसर हो गया। इसके पास आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात करें तो सेवन होते हैं। इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? टू। कॉन्फ़िगरेशन से आप देख सकते हैं ये चीज। नेक्स्ट सवाल की बात करें अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अपना क्वेश्चन है what are raw material use in Solvay process. Solvay process के रॉ मटेरियल, तो सोल्वे प्रोसेस का रॉ मटेरियल एक तो होता है ब्राइन, एक होती है अमोनिया, एक होता है कैल्शियम कार्बोनेट, जिसको लाइमस्टोन या मार्बल के नाम से भी लिख दिया जाएगा। इसके अलावा पूछ लेता है कि इंटरमीडिएट प्रोडक्ट कौन है इसमें, तो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट अगर पूछे तो सोल्वे प्रोसेस का इंटरमीडिएट प्रोडक्ट होता है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। इसके अलावा पूछ लेता है रिसाइकिल किसका होता है, तो रिसाइकिल एक तो CO2 का और एक आप रिसाइकिल बता सकते हो अमोनिया का। इसके अलावा बाई प्रोडक्ट कौन बनता है, तो बाई प्रोडक्ट आप यहाँ पे बोल सकते हो CaCl2 बनता है। और लास्ट फाइनली मेजर प्रोडक्ट कौन है, मेजर प्रोडक्ट में एक तो आपका ये खुद रहेगा और एक आपको पता है ये कार्बोनेट बनाने का मेथड तो है सोडियम कार्बोनेट, मेजर प्रोडक्ट ये रहेगा। ये इसमें चार चीजें पूछ सकता है। पहला आपने बात कर ली यहाँ पे सोल्वे प्रोसेस का रॉ मटेरियल, दूसरा उसके इंटरमीडिएट की, तीसरा बाई प्रोडक्ट, चौथा रिसाइकल किनका होता है, और फिफ्थ आपका मेजर प्रोडक्ट। I hope समझ में आ गई होगी आपको चीज। तो यहाँ पे फोर्थ आंसर हो गया। नेक्स्ट इस क्वेश्चन पे भी अपन डिस्कस करें थोड़ा। Which of the following is correct order of strength of overlapping. Overlapping की यहाँ पे बात हो रही है, तो देखो यहाँ पे कोलेटेरियल ओवरलैपिंग होगी, पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड सबसे वीक होता है, ये आप ध्यान रखो। तो ये ऑप्शन तो वैसे ही कट गया, क्लियर। फिर उसके बाद में ये आ गया, तो ये दोनों नॉन डायरेक्शनल है, इनमें से एक डायरेक्शनल है। तो आपको पता है नॉन डायरेक्शनल जो होता है वहां पर क्वांटिटी ऑफ ओवरलैपिंग कम होती है, तो बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। तो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ तो sp की रहेगी, तो ये गलत हो गया, इसमें तो बिल्कुल अपोजिट बोल दिया। हाँ, ये कोएक्सियल होता तो सबसे ज्यादा हो जाता, लेकिन कोलेटरल है। दूसरा, इन दोनों में भी बात करें तो ज्यादा किसका होगा, ये, तो एक्चुअली में सीक्वेंस तो इसका ये होना चाहिए था, तो ये आपका फर्स्ट ऑप्शन गया। नेक्स्ट, बिल्कुल जैसे जैसे एस करेक्टर बढ़ेंगे वैसे वैसे क्वांटिटी ऑफ ओवरलैपिंग बढ़ती जाएगी। इन दोनों में एस करेक्टर 25-25% है, इसमें एस करेक्टर 33-33 है, और यहाँ पे एस करेक्टर, इसमें 25, इसमें 33, और इसमें भी 33 और इसमें भी 33, तो ज्यादा एस करेक्टर यहाँ, उससे कम यहाँ, तो ये एकदम सही सीक्वेंस है। क्लियर। यहाँ पे बात करें तो साइज, साइज डोमिनेट होती है, साइज बढ़ेगी तो क्वांटिटी ऑफ ओवरलैपिंग कम हो जाएगी, तो ये सीक्वेंस आपका बिल्कुल गलत हो जाता है। और ये भी साइज बढ़ रही तो ओवरलैपिंग बढ़ा रहा है, जो कि गलत है, तो आपका सेकंड करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट अपन चले, the hybridization of atomic orbitals of nitrogen. Nitrogen के आपको यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन देखने इन कंपाउंड में। तो सबसे पहले NO2+ की बात करें तो NO2+ में आपका sp हाइब्रिडाइजेशन होता है। स्टेरिक नंबर निकाल लीजिए, नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन 5 है, एक इसने यहाँ पे निकाल दिया, 4 हो गए, 4 में 2 का डिवाइड किया तो 2 sp हाइब्रिडाइजेशन, लीनियर शेप होती है इसकी। यहाँ पे sp2 हाइब्रिडाइजेशन रहेगा, ट्राइगोनल शेप रहेगा, और यहाँ पे अमोनियम आयन sp3 हाइब्रिडाइजेशन है। क्लियर। तो आपका sp, sp2, sp3 रेस्पेक्टिवली, ये करेक्ट आंसर रहेगा। और बाकी ये लीनियर रहेगा, ये ट्राइगोनल रहेगा, ये टेट्राहेड्रल रहेगा। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा यहाँ पे, सेकंड। नेक्स्ट बात करें अपन जियोमेट्री, यहाँ पे जियोमेट्री बतानी है। क्लियर। तो यहाँ पे देखो ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये आपका स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, और प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में निकल, तो ये थ्री डी एट कॉन्फ़िगरेशन हो गया। और यहाँ पे भी ये प्लस टू में है, थ्री डी एट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, और ये आपका वीक फील्ड लिगेंड है। और आपको पता है बिल्कुल सिंपल सा, ये डी एट आ गया, one two three four three D eight, one two three four five six seven eight. Strong field pairing करवा देता है तो ये यहाँ हो जाएगी। तो साइनाइड स्ट्रॉन्ग फील्ड है, पेयरिंग करवा दी तो एक अंदर से डी वेकेंट हो गया, और कोऑर्डिनेशन नंबर 4 होती है, तो हाइब्रिडाइजेशन या तो sp3 या फिर डी एस पी टू, तो एक डी खाली चाहिए, वेकेंट हो गया, तो यहाँ पे D S P two, D S P two आने का मतलब स्क्वायर प्लेनर। यहाँ पे वीक फील्ड है, पेयरिंग हो नहीं पाती है, तो ऐसे में आपका कौन सा हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा, sp3 मतलब टेट्राहेड्रल। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, third is correct answer. Next, Which of the following show structural, geometrical and optical isomerism. तो सबसे पहले इसकी बात करें तो बिल्कुल ये आपका जियोमेट्रिकल आइसोमरिज्म भी दे सकता है, ये तीन आइसोमर देगा, तीन जीआई, एक देगा सिस और दो देगा आपका ट्रांस, राइट। और ये सिस वाला ओआई भी दे सकता है, लेकिन देखो ये सीएल बाहर जाए ये सीएल अंदर आए, क्या फर्क पड़ता है, दोनों क्लोराइड आए ना, कोई ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो कि वो सेम आयंस मिलेंगे। इसका मतलब यहाँ पे कोई स्ट्रक्चरल आइसोमरिज्म नहीं होगी, हाइड्रेटेड हो नहीं सकती, वाटर का मॉलिक्यूल नहीं है, कोऑर्डिनेशन के लिए दो कोऑर्डिनेशन स्पेयर चाहिए, तो कहने का मतलब यहाँ पे सिर्फ दो है, जीआई हो सकती है और ओआई हो सकती है, तो ये तो तीनों नहीं दे रहा। यहाँ पे बात करें, यहाँ पे भी वही स्ट्रक्चरल देखने को नहीं मिलेगी, बाकी जीआई ये पॉसिबल कर देता है। यहाँ पे आपको ओआई देखने को मिल जाएगी, क्योंकि ये आपका किस टाइप का हो गया, M A two B two C two, ये आपका पांच जीआई देता है, जिसमें से एक सिस होता है और चार आपके ट्रांस हो गए, और सिस वाला ओआई भी देता है, लेकिन बात तो वही हो गई, स्ट्रक्चरल ये शो नहीं करेगा। यहाँ पे बात करें, ये सिर्फ ओआई देगा, ना तो जीआई देगा ना स्ट्रक्चरल देगा कोई सी भी, तो ये भी गया। यहाँ पे देखिए ये M A A two B two type का है, तो ये जीआई और ओआई दोनों दे देगा, ये दो देता है जीआई, एक सिस और एक ट्रांस, सिस वाला ओआई भी देता है, और साथ में देखिए ये ब्रोमाइड अंदर आ जाए क्लोराइड बाहर चला जाए, तो आयन चेंज हो गए ना। पहले काउंटर आयन यहाँ पे ब्रोमाइड है और सेकंड टाइम अपन क्लोराइड कर सकते हैं, क्लियर। तो जब भी आयनाइजेशन स्फीयर इसके बीच डिफरेंट आयन हो तो आप आयनाइजेशन देख सकते हैं, तो ये वाला आपका तीनों देगा, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट अपन बात करें, ये बिल्कुल बेटा बिल्कुल जनरल क्वेश्चन है कॉन्फ़िगरेशन को लेके, तो कॉन्फ़िगरेशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसकी बात कर ले, general electronic configuration of F block elements. तो आपको यहाँ पे याद रखना है, अगर एस ब्लॉक की बात करें तो एस ब्लॉक का होता है N S one two, P की बात करें तो एन एस टू रहेगा, N P one one two six रहेगा, क्लियर। डी ब्लॉक की बात करें तो वो होता है N minus two F fourteen, N minus one D two two ten. जब भी ये आपका याद रखना फोर्टीन हो, N minus two F present हो तो इसमें टू से टेन होने चाहिए तो ही डी का बनेगा, और एन एस आपका वन टू टू, या ये अगर एब्सेंट हो तो डी का ये बन जाता है एन माइनस वन डी, अब वन टू टेन बोल सकते हो, और ये आपका एन एस वन टू। लेकिन अगर N minus two F present है ध्यान से रखना, N minus two F present है, वो चाहे कितने इलेक्ट्रॉन हो इसमें, one two fourteen. N minus one D में जीरो या एक इलेक्ट्रॉन हुआ तो वह हमेशा एफ ब्लॉक से बिलोंग करेगा, एस में हमेशा पूरा रहेगा। ये इसका मतलब कॉन्फ़िगरेशन कौन सा आ गया, ये N F one two fourteen, N minus one D zero से वन और एन एस टू, ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा। हाँ, थोरियम जब आता है तो उसमें जीरो रहता है और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो जबकि इसमें कितना दिखा रखा है, एक, तो ये थोरियम पे भी अप्लाई नहीं होगा। क्लियर। इसके अलावा ये तो अप्लाई होने का सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि ये वाला वेरिएबल कभी होगा नहीं। क्लियर, ये कभी जीरो होगा नहीं। तो आपका आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट। वैसे कॉन्फ़िगरेशन याद रखने का मेथड क्वेश्चन है, याद रख लीजिएगा इसको। नेक्स्ट अपन बात करने वाले हैं डियर मैग्नेटिक मोमेंट पर। मैग्नेटिक मोमेंट आपको पता है, मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, mu is to N N plus two, right, Bohr magneton में, या आप इसको स्पिनिटी से भी तो कैलकुलेट कर सकते हो, टोटल स्पिन से, four S S plus one. लेकिन अपने को बेसिकली इस पे जाना है, अपन इसकी बात करेंगे। तो जिसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन, ये नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन है, जिसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे उसका मैग्नेटिक मोमेंट ज्यादा होगा, उसकी पैरामैग्नेटिक नेचर भी ज्यादा होगी। तो यहाँ पे मैग्नीज प्लस टू में है, इसका मतलब थ्री डी फाइव, इसके पास फाइव अनपेड इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। क्रोमियम प्लस टू में होने का मतलब है इसके पास थ्री डी फोर है, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन इसके पास क्या हो गए, फोर। वेनेडियम की बात करें तो वेनेडियम किसमें है, प्लस टू में, तो स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, तो ये आ गया थ्री डी थ्री, दो एस वाले तो निकल गए, अनपेड इलेक्ट्रॉन हो गए तीन। तो सबसे ज्यादा मैग्नेटिक मोमेंट इसका आएगा रूट थर्टी फाइव, सोल्व करेंगे यहाँ पे तो इसका आ जाएगा रूट ट्वेंटी फोर और इसका आ जाएगा रूट फिफ्टीन। क्लियर, तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये रहा। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। Auto reduction process is use in extraction of, auto reduction, auto reduction उनके लिए होता है जिनके लिए एस आर पी होना वो पॉजिटिव में वैल्यू और ऑलमोस्ट जीरो पॉइंट सेवन नाइन से तो ज्यादा होगी, तो वो ऑटो रिडक्शन दे सकते हैं। खैर कॉपर भी ऑटो रिडक्शन देता है बेसमराइजेशन कन्वर्टर में, जैसे अपन बात करते हैं तो कॉपर सल्फाइड है, ये सी you two O से, इसी से रिएक्शन कर लेगा। पहले क्या होता है, C U two S O two से रिएक्शन करके क्या बना देता है, C U two O plus S O two. फिर ये दोनों आपस में रिएक्शन कर लेते हैं, किसी बाहर से रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं होती है। तो सिक्स सी यू अगर बैलेंस करने पे आएंगे और यहाँ से एस ओ टू निकल जाएगा, ब्लिस्टर कॉपर जो मिलता है।
इसका मतलब इसके लिए हो सकता है। दूसरा मरकरी, मरकरी के लिए क्या होगा, जैसे मर सिनेबार है, इसका O2 से रिएक्शन करवा दो, एच जी ओ बन जाएगा और एस ओ टू निकल जाएगा। फिर आइए आगे आपका किसमें, एच जी में और हाफ ओ टू में टूट जाता है हाई टेम्परेचर पे। तो ऑटो रिडक्शन हमेशा ध्यान रखना, याद रखना, हाई टेम्परेचर पे होते हैं। ये आपका आंसर हो गया कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें, Which of the following is not related with froth flotation method? Depressant बिल्कुल फ्रोथ फ्लोटेशन में काम में आता है, मतलब और और इंप्योरिटी दोनों की अगर फ्रोथ बनाने की टेंडेंसी हो तो बाहर से एक ऐसा सब्सटेंस मिलाया जाता है जो दूसरा सब्सटेंस है जो कि इंप्योरिटी उसको फ्रोथ बनाने से रोकता है। क्लियर? जैसे NaCN use करते हैं, जिंक सल्फाइड है और ये लेड सल्फाइड। अब मान लो इसके अंदर इंप्योरिटी है जिंक सल्फाइड की, तो क्या करेंगे, डिप्रेसेंट मिला दिया जाता है NaCN। ये क्या करेगा, ZnCN4, इसके साथ वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बना लेगा। बात समझ रहे हैं, कैसा कॉम्प्लेक्स है, वाटर सोल्यूबल, और सिर्फ ये बच जाएगा और ये आपका आगे फ्रोथ बना लेगा। सल्फाइड और के लिए यूज होता है ये जेंथेड, तो जेंथेड देखो इसमें फ्लोटिंग एजेंट के तौर पे का, काम में आते हैं, sodium ethyl xanthate, potassium ethyl xanthate, ठीक है। SiO2 का यहाँ कोई रोल नहीं है। हाँ, SiO2 आपका यूज हो सकता है एज ए एसिडिक फ्लक्स। कहाँ पे यूज करेंगे इसको, ये ब्लास्ट फर्नेस एस मेल्टिंग के दौरान काम में आता है। तो आपका कौन सा आंसर हो गया, फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, काफी अच्छा क्वेश्चन है और सिंपल भी। इन दी गिवन रिएक्शन, इसके पास वैकेंट टू पी पड़ा है, एस टू आएगा, एस टू कैसे टूटता है, एच प्लस और ओ एच माइनस, ये अपना लोन पेयर इसके वैकेंट ऑर्बिटल में दे देता है, यो B O H O H O H और ये ओ एच माइनस। तो लोन पेयर लिया कि नहीं लिया इसने, और लोन पेयर लेने वाले लुईस एसिड होते हैं, तो लुईस एसिड का काम करेगा फर्स्ट। नेक्स्ट, वैसे भी हाँ एक चीज और बता देता हूं इसमें, ये एक मिनट, इसकी एक बात और कर लेते हैं अपन यहाँ पे। बी ओ एस थ्री जो आपका होता है, ये आपका वीक मोनोबेसिक एसिड है, ट्रू प्रोटोनिक है नहीं है, ये प्रोटॉन देता है लेकिन देखो खुद का नहीं दे रहा, एच टू ओ से निकला ये एच प्लस। क्लियर, यही बात मेरे को बतानी थी थोड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं डियर।
The type of hybridization boron in diborane. Diborane क्या होता है? बी टू एस सिक्स, ये एक प्रकार का निडोबोरेन है। बोरोन की बात करें बी एच एच एच, ये बोरोन, सॉरी हाइड्रोजन, बोरोन, ये, ये, ये। अब ये ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड बनता है, यहाँ बनाना बॉन्ड भी बोलते हैं, ट्राइसेंट्रिक, दो इलेक्ट्रॉन ही होंगे इसमें, तो three centre two electron bond भी इसको बोल सकते हैं। साइड वाले हैं टू सेंटर, दो एटम और दो इलेक्ट्रॉन, तो two centre two electron bond. और ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड जब भी आता है ऑक्टेट रूल ऑलवेज फेल, चाहे वो डाइमर हो चाहे पॉलीमर हो। तो यहाँ पे ऑक्टेट तो फॉलो होगा नहीं, लेकिन देखो बॉन्ड कितने हो गए, वन टू थ्री फोर, तो हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या हो जाएगा एस पी थ्री, दोनों सेंटर एस पी थ्री होते हैं, तो आपका क्या होगा S P three hybridization. Next, हाँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन 91, K two S O four is water soluble, मतलब पोटेशियम सल्फेट वाटर सोल्यूबल है, but, but barium sulphate is insoluble. Following factors are not responsible. ध्यान से देखना भाई, नॉट रेस्पॉन्सिबल की बात की है यहाँ पे, तो याद रखिए जब भी हाइड्रेशन एनर्जी लैटिस एनर्जी से ज्यादा होती है तो कंपाउंड होता है सोल्यूबल, और जब हाइड्रेशन एनर्जी से लैटिस एनर्जी ज्यादा हो जाती है तो कंपाउंड हो जाता है आपका इनसोल्यूबल। इसी फैक्ट पे इसको सोल्व करना है। The hydration energy of potassium sulphate is higher than that of its lattice energy, बिल्कुल ये सही बात है, इसी वजह से ये सोल्यूबल है, लेकिन आपको तो इनकरेक्ट देखना है। The hydration energy of K two S O four is less, K two S O four की हाइड्रेशन एनर्जी अगर कम हो जाती है उसकी लैटिस, वो तो सोल्यूबल होता ही नहीं, तो एक तो ये फैक्टर रेस्पॉन्सिबल है नहीं है, तो एक तो ये आपका आंसर हो गया, क्योंकि नॉट रेस्पॉन्सिबल तो आइडेंटिफाई करना है। The hydration energy of barium sulphate is less than that its lattice energy, hydration energy जो है of barium sulphate, barium sulphate की हाइड्रेशन एनर्जी लैटिस एनर्जी से कम है, बिल्कुल सही बात है, तभी तो ये सोल्यूबल नहीं है, अगला बोल रहा है सोल्यूबल नहीं है, तो ये तो रेस्पॉन्सिबल है, बिल्कुल सही बात है। क्लियर। नेक्स्ट देखें, the hydration energy of barium sulphate is higher, अगर हायर होती है इसकी लैटिस एनर्जी से हाइड्रेशन तो ये सोल्यूबल हो जाता, बात समझ पा रहे हैं। तो ये वाला फैक्टर आपका फॉल्स हो गया, तो फॉल्स ही तो ढूंढ नहीं, ये दोनों फैक्टर रेस्पॉन्सिबल नहीं है बी और डी, तो आंसर कौन सा हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट चलते हैं, Penetration, the relative penetration power of different subshell is, S की सबसे ज्यादा होगी, फिर पी डी, जो न्यूक्लियस के जितने ज्यादा क्लोज होगा उसकी न्यूक्लियस के पास अप्रोच ज्यादा होगी, यही तो पेनिट्रेशन है। तो more close to nucleus, S की सबसे ज्यादा, फिर पी की, डी की और फिर एफ की। इसका आयनाइजेशन एनर्जी में बहुत रोल होता है, इसी वजह से तो एन एस टू कॉन्फ़िगरेशन की ionization energy N P one configuration से ज्यादा हो जाती है। Next, in which of the following hydrogen bond is not found? Phenol है, बिल्कुल फिनॉल में एच बॉन्ड देखने को मिलेगा भाई, ये आपका फिनॉल है, दूसरे फिनॉल के साथ बिल्कुल एच बॉन्ड दे सकता है, ये कहाँ दिक्कत है, ये लो हो गए एच बॉन्ड। जब भी हाइड्रोजन फोन से जुड़ेगा फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से, तो वहां पे आपको एच बॉन्ड देखने को मिलेगा। N H three, liquid N H three, बिल्कुल liquid N H three H bond है, ये हाइड्रोजन हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये हाइड्रोजन, ये आगे फिर हाइड्रोजन नाइट्रोजन, समझ गए होंगे आप, एच बॉन्ड होता है बिल्कुल। वाटर, वाटर में तो आपको पता है ही, वाटर में लीनियर एच बॉन्ड देखने को मिलेगा, आइस होती है तो क्रॉस एच बॉन्ड देखने को मिल जाता है, तो ये वाटर में हो गया। क्लियर। लिक्विड एच सी एल, बिल्कुल लिक्विड एच सी एल, इसमें एच बॉन्ड नहीं होता क्योंकि क्लोरीन से जुड़ा हुआ है। अब आप कहोगे नाइट्रोजन और क्लोरीन की तो ई एन ठीक है, सेम है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव से हाइड्रोजन डायरेक्ट जुड़ता है तभी तो एच बॉन्ड आता है, लेकिन इसकी साइज लार्ज है, इस वजह से एच बॉन्ड नहीं बनाता ये। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना है। हाँ, एच एफ में एच बॉन्ड होता है वो जिगजैग होता है, और जिगजैग में याद रखना उसमें हमेशा फ्लोरीन तो होगा क्रॉस और हाइड्रोजन हमेशा जाएगा लीनियर, समझ गए होंगे आप। हाइड्रोजन तो यहां रहेगा और ये रहेंगे हमेशा एंगुलर, फ्लोरीन एंगुलर रहेगा और हाइड्रोजन लीनियर रहेगा। नेक्स्ट, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे अपन बात करें एंटी कैंसर सिस्प्लेटिन यूज होता है, सिस्प्लेटिन कौन है, ये रहा डीएसपी टू हाइब्रिडाइजेशन है, M A two B two type का कॉम्प्लेक्स है, तो दो जीआई देता है, एक सिस और एक ट्रांस। ऐसे ही ये भी एनसीईआरटी में बहुत शानदार क्वेश्चन दे रखा है, M A B C D, अगर स्क्वायर प्लेनर है, ये कैसा है, स्क्वायर प्लेनर डीएसपी टू, तो ये तीन जीआई देता है, दो सिस और एक आपका ट्रांस। नेक्स्ट, The following two reaction of HNO3 with zinc are given as equation are not balance. Equation balance नहीं है, अपने को जरूरत भी नहीं है बैलेंस की, अपने को प्रोडक्ट चाहिए। तो याद रखो कंसंट्रेट HNO3 जब भी नेगेटिव एसआरपी या पॉजिटिव एसआरपी मेटल्स के साथ जुड़ता है, नेगेटिव हो जाए पॉजिटिव एसआरपी हो, सारे मेटल नाइट्रेट बनाती है और NO2 liberate करते हैं। तो ये देखो ये कंसंट्रेट है, तो यहाँ पे NO2। Next X तो हो गया NO2, done. तो NO2 इन तीनों में दे रखा है, ये तो गया। अब यह है नेगेटिव एसआरपी। नेगेटिव एसआरपी जो होती है वो डाइल्यूट HNO3 के साथ बनाती है N2O, positive SRP बनाती है NO। जैसे कॉपर होता तो NO बनाता, नाइट्रिक ऑक्साइड। लेकिन आपका यहां पर कौन है, ये नेगेटिव एसआरपी, तो ये बनाएगा आपका नाइट्रस एसिड N2O, ये रहा। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। ये था आपका दंगल06। I hope सबका अच्छे से गया होगा एग्जाम के लिए। Best ऑफ लक, अच्छे से करके आना, जम के करके आना। ओके, thank you, जय CLC.
Hello student, myself Mahendra Saini, team chemistry. हाँ बेटा जी, आपका दंगल सीरीज में स्वागत है। और इस दंगल सीरीज में दंगल नंबर जीरो सिक्स का ऑर्गेनिक CHEMISTRY का जो पोर्शन है उसके सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं। देखना question number 74, the IUPAC name of the compound. इस कंपाउंड का आईयूपैक नेम करना है। तो यह मेन चेन होगी सिक्स मेंबर रिंग, और इस मेन चेन में अपन नंबरिंग करेंगे तो लोवेस्ट लोकेंट फंक्शनल ग्रुप के कार्बन को देंगे, तो ये अपना नंबरिंग हो जाएगा। ठीक है, नंबरिंग करने के बाद नेमिंग क्या हो जाएगा इसमें, थ्री लोकेंट पे साइड चेन है और टू कौन से साइड चेन है, मिथाइल, तो three three di methyl one cyclohexanol. तो क्वेश्चन नंबर 74 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना बेटा, the hybrid state of C2 and C3 atom which are attached to a single bond with each other in the following structure are respectively. तो देखना इस कंपाउंड्स में अपन नंबरिंग करेंगे, पहले C2 C3 carbon को आइडेंटिफाई करेंगे, तो मल्टीपल बॉन्ड को लोवेस्ट लोकेंट देना है और मल्टीपल बॉन्ड को लोवेस्ट लोकेंट देंगे अपन, तो यहाँ ये हो जाएगा वन कार्बन, ये टू, ये थ्री, फोर, फाइव। तो अपने को C2 और C3 का हाइब्रिडाइजेशन देखना है। तो C2 triple bonded carbon है तो यहाँ हाइब्रिडाइजेशन इसका sp हो जाएगा, और C3 double bonded carbon है तो यहाँ इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर 76।
देखना बेटा, increasing order of boiling point for the following hydrocarbon. देखना बेटा जी, boiling point directly proportional to होता है मॉलिक्यूलर मास के, और मॉलिक्यूलर मास सेम आ जाता है तो नेक्स्ट फैक्टर देखेंगे अपन, boiling point inversely proportional to branching. तो यहाँ देखना, एन ब्यूटेन 4 कार्बन है, isobutane 4 carbon, isopentane 5 carbon, next n pentane 5 carbon, neopentane 5 carbon. तो ये तो फाइनल हो गया। ए और बी के कंपेरेटिवली सी डी ई का मॉलिक्यूलर मास ज्यादा होगा, तो ए और बी के कंपेरेटिवली सी डी ई का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा, और सी और डी ई का मॉलिक्यूलर मास सेम है तो मॉलिक्यूलर मास सेम आ जाता है तो अपन बॉइलिंग पॉइंट किससे डिसाइड करेंगे, ब्रांचिंग से डिसाइड करेंगे। तो यार नियोपेंटेन में 2 ब्रांच है, एन पेंटेन में कोई ब्रांच नहीं है, आइसोपेंटेन में 1 ब्रांच है, तो क्या आ जाएगा order, D greater than C greater than E greater than A greater than B. Question number 76 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D greater than C greater than E greater than A greater than B 4। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ बेटा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following will not show geometrical isomerism. Geometrical isomerism देखना है तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के लिए फर्स्ट केस देखेंगे अपन, कंपाउंड्स में रेस्ट्रिक्टेड रोटेशनल होना चाहिए, तो कार्बन कार्बन के में डबल बॉन्ड है, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशनल है। सेकंड कंडीशन है कि जो रेस्ट्रिक्टेड एटम है उससे जो ग्रुप और एटम बॉन्डेड है वो डिफरेंट डिफरेंट बॉन्डेड होना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट बॉन्डेड है उस कंडीशन में वो कंपाउंड जीआई शो कर जाएगा। तो यहाँ देखना बेटा, इस कंपाउंड में फ्लोरीन क्लोरीन डिफरेंट है, हाइड्रोजन ड्यूटेरियम डिफरेंट है, तो ये कंपाउंड जीआई शो करेगा। नेक्स्ट केस में फ्लोरीन क्लोरीन डिफरेंट है, फ्लोरीन क्लोरीन यहाँ भी डिफरेंट है, तो ये रेस्ट्रिक्टेड एटम से डिफरेंट ग्रुप और एटम बॉन्डेड है, जीआई शो कर जाएगा। ये मिथाइल इथाइल डिफरेंट है, इथाइल मिथाइल डिफरेंट है, ये कंपाउंड भी जीआई शो कर जाएगा। नेक्स्ट केस में देखना बेटा, ये भी मिथाइल है और ये भी मिथाइल है, और ये मिथाइल मिथाइल सेम ग्रुप आ गया और सेम ग्रुप आ गया, तो ये कंपाउंड जीआई शो नहीं करेगा। तो क्वेश्चन नंबर 77 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा, 4। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78, क्वेश्चन नंबर 78 देखना बेटा, number of hyper conjugation structure. तो number of hyper conjugation structure देखेंगे अपन, number of hyper conjugation structure directly proportional to हो जाएगा नंबर ऑफ अल्फा एच।
ठीक है, तो देखना यहाँ अपन पॉजिटिव चार्ज कार्बन के रेस्पेक्ट में ये अल्फा हो जाएगा और यहाँ ये कार्बन अल्फा हो जाएगा, नेक्स्ट ये कार्बन अल्फा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ इस कंपाउंड के पास 3 और ये 4, ये अल्फा हाइड्रोजन है और ये भी अल्फा हाइड्रोजन है, बट ये जो ब्रिज हेड कार्बन एटम है ये हाइपर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व नहीं होगा। ब्रिज हेड कार्बन एटम यदि हाइपर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व होगा तो इस ब्रिज हेड कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp3 से sp2 में कन्वर्ट हो, होगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर की बात करें तो 3 ये हाइड्रोजन इन्वॉल्व हो जाएंगे हाइपर कॉन्जुगेशन में और 1 ये हाइड्रोजन एटम इन्वॉल्व हो जाएगा हाइपर कॉन्जुगेशन में, ये हाइड्रोजन एटम हाइपर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व नहीं होगा, तो यहाँ number of hyper conjugation structure कितना हो जाएगा, 4। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 78 का correct answer 4। Next question, question number 79, the correct increasing order of basic strength the following compound is. देखना बेटा जी, यहाँ अपन बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर देखेंगे तो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर नाइट्रोजन एटम पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखना है। तो यहाँ इस कंपाउंड में नाइट्रोजन एटम पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखेंगे अपन, ये नाइट्रोजन एटम पे लोन पेयर है, यहाँ नाइट्रोजन एटम पे लोन पेयर है, ये लोन पेयर है नाइट्रोजन एटम पे और ये लोन पेयर है नाइट्रोजन एटम पे। ठीक है, तो नाइट्रोजन एटम का लोन पेयर आप देखेंगे सेकंड और थर्ड कंपाउंड में रेजोनेंस में डीलोकलाइज हो रहा है, और रेजोनेंस में डीलोकलाइज होगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो गया, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज होगा, H प्लस गेन करने की टेंडेंसी डिक्रीज होगी, तो बेसिक स्ट्रेंथ भी डिक्रीज हो जाएगा। तो ये फाइनल होगा सेकंड एंड थर्ड के कंपेरेटिवली फर्स्ट और फोर्थ मोर बेसिक होगा। और फर्स्ट और फोर्थ में बात करें तो यहाँ ये डबल बॉन्डेड कार्बन है, इसका हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp2, और यहाँ फोर्थ में बात करें यहाँ सिंगल बॉन्डेड कार्बन है, इसका हाइब्रिडाइजेशन रहेगा sp3। और आपको बहुत अच्छे से पता है परसेंटेज एस करेक्टर इंक्रीज होगा, देन माइनस आई इंक्रीज होगा, और माइनस आई इंक्रीज होगा तो बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज होगा। ठीक है, यहाँ परसेंटेज एस करेक्टर यहाँ कितना है, 33% है, और यहाँ परसेंटेज एस करेक्टर कितना है, 25% है। तो जब परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होगा वहां बेसिक स्ट्रेंथ कम होगा। तो क्या आ जाएगा order, fourth, fourth greater than first greater than. अब सेकंड और थर्ड में देखेंगे अपन तो डीलोकलाइजेशन सेकंड में ज्यादा है, थर्ड में कम है, तो थर्ड मोर बेसिक हो जाएगा, थर्ड ग्रेटर देन सेकंड। तो क्या आ जाएगा answer, third greater than first greater third, fourth greater than first greater than third greater than second. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा, 79 क्वेश्चन नंबर का थर्ड। हाँ बेटा जी, next question number 80, which of the following compound is aromatic nature. Aromatic nature के केस की बात करें अपन तो देखना एरोमेटिक नेचर के केस में अपन बात करें तो एरोमेटिक नेचर में कंप्लीट रिंग में डीलोकलाइजेशन होगा और डीलोकलाइज हो रहा है इलेक्ट्रॉन, वो हकल रूल्स को फॉलो कर रहा है तो वो कंपाउंड एरोमेटिक हो जाएगा। तो यहाँ देखना बेटा, कंप्लीट रिंग में डीलोकलाइजेशन है, double single double single double single, और यहाँ कितना पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का हो रहा है, तो ये कंपाउंड क्या हो गया, एरोमेटिक। इसमें कंप्लीट रिंग में डीलोकलाइजेशन नहीं है तो ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक। यहाँ कंप्लीट रिंग में डीलोकलाइजेशन है और कितने पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, एरोमेटिक। और यहाँ भी कंप्लीट रिंग में डीलोकलाइजेशन है और कितने पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा है बेटा, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा, एरोमेटिक कंपाउंड हो जाएगा। तो यहाँ एरोमेटिक कंपाउंड कौन हो गया, ए सी और डी, ए सी डी, ठीक है। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 80 का, थर्ड, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट देखना, match the following reactant in column first with the corresponding reaction product in column second. देखना यह बेंजीन क्लोरीन से रिएक्ट कर रहा है AlCl3 Lewis acid की प्रेजेंस में, तो AlCl3 chlorine से रिएक्ट करके Cl positive electrophile generate करेगा और Cl positive electrophile generate करेगा तो यहाँ बेटा Cl positive electrophile है वो ESR को फॉलो करके और बेंजीन रिंग पे अटैक कर जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को फॉलो करके। तो यहाँ प्रोडक्ट क्या बन गया, क्लोरोबेंजीन। तो क्लोरोबेंजीन बनेगा, तो ये फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा, डी, क्लोरोबेंजीन बन रहा है। नेक्स्ट सेकंड केस की बात करते हैं, बेंजीन का रिएक्शन मिथाइल क्लोराइड के साथ AlCl3 Lewis acid की प्रेजेंस में करेंगे, तो AlCl3 है वो Cl से रिएक्ट करके यहाँ CH3 positive electrophile generate होगा, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन का एल्काइलेशन टाइप है ये, और यहाँ ये CH3 as a electrophile attack करेगा वो ESR को फॉलो करके FCR reaction, तो यहाँ ये प्रोडक्ट बन जाएगा, बेंजीन रिंग से डायरेक्ट CH3 bonded हो जाएगा, यानी कि क्या बन गया बेटा प्रोडक्ट सेकंड का, टोलुइन। तो सेकंड का टोलुइन प्रोडक्ट बनेगा और टोलुइन किसमें दिया हुआ है, सी में। चलो नेक्स्ट केस की बात करते हैं, थर्ड, बेंजीन का रिएक्शन एसाइल क्लोराइड के साथ करवाएँगे अपन, ठीक है, एसाइल क्लोराइड के साथ ये भी रिएक्शन AlCl3 की प्रेजेंस में होगा, ठीक है, और AlCl3 की प्रेजेंस में करवाएँगे तो ESR को फॉलो करके यहाँ प्रोडक्ट बनेगा, बेंजीन से acyl group as a electrophile attack कर जाएगा। ये भी फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन का कौन सा टाइप है, एसाइलेशन ही है, और फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन का एसाइलेशन टाइप है, तो यहाँ ये प्रोडक्ट क्या बन गया, एसिटोफिनोन, और इसको क्या बोलेंगे, मिथाइल फिनाइल कीटोन भी बोलेंगे। तो ये हो जाएगा थर्ड में बी। फोर्थ केस की बात करें, टोलुइन का रिएक्शन करवाएंगे अपन, K M N O four, basic K M N O four और हीट ले रखा है। बेसिक के M N O four heat लेंगे तो ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और ये टोलुइन का जो मिथाइल ग्रुप है उसको कार्बोक्सिलिक ग्रुप में ऑक्सीडाइज कर देगा, और कार्बोक्सिलिक ग्रुप में ऑक्सीडाइज कर देगा तो यहाँ क्या बन जाएगा, बेंजोइक एसिड। तो फोर्थ केस में क्या बनेगा, ए। तो मैच कर लेते हैं अपन, फर्स्ट में डी, सेकंड में सी और थर्ड में बी, फोर्थ में। तो क्वेश्चन नंबर 81 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। ठीक है बेटा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82 देखना। क्वेश्चन नंबर 82 क्या बोल रहे हैं, 3 phenyl propene on reaction with HBr gives as a major product. 3 phenyl propene हो जाएगा C six H five C H two C H double bond C H two. इसका रिएक्शन अपन एच बी आर के साथ करवा रहे हैं। एल्कीन का रिएक्शन एच बी आर के साथ करवाएंगे, कौन सी रिएक्शन को फॉलो करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन को फॉलो करेगा। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में इस पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा कार्बन पे, नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज, ये H positive B R negative, H positive as a electrophile attack करेगा, तो ये इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन बन गया। ठीक है, ये इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन बन गया। अब इस इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन में रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, शिफ्टिंग पॉसिबल है। कौन सी शिफ्टिंग होगी, 1 2 हाइड्राइड शिफ्टिंग, 1 2 हाइड्राइड शिफ्टिंग। ठीक, और 1 2 हाइड्राइड शिफ्टिंग से ये स्टेबल कार्बोकेटाइन बन जाएगा C S three C S positive C S two C S three. फिर नेक्स्ट केस में और कोई शिफ्टिंग नहीं है तो ये फिर बी आर नेगेटिव है, वो एज ए न्यूक्लियोफाइल अटैक कर जाएगा, और B R negative as a nucleophile attack करेगा तो यहाँ फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा, C six H five C H B R C H two C S three. Question number 82 का करेक्ट आंसर सेकंड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। 83 में देखना बेटा, मेथेनॉल लिया है, फिनॉल लिया है और ईथर लिया है। ठीक है, यहाँ बॉन्ड एंगल का ऑर्डर देखना है, तो यहाँ ऑक्सीजन एटम का हाइब्रिडाइजेशन है वो sp3 है, और sp3 hybridisation है तो यहाँ बॉन्ड एंगल 109 होगा, लेकिन रिपल्सन होगा लोन पेयर लोन पेयर में, और लोन पेयर लोन पेयर के रिपल्सन से यहाँ बॉन्ड एंगल डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ जो बॉन्ड एंगल है वो लेस देन 109 है। ठीक है, यहाँ 109 है, ठीक है। और यहाँ बल्कि ग्रुप है मिथाइल मिथाइल, ठीक है, तो उसमें रिपल्सन होगा, रिपल्सन होगा तो यहाँ 109 से बॉन्ड एंगल इंक्रीज हो जाएगा, तो बॉन्ड एंगल यहाँ 109 से ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। और अप्रोक्स डाईमिथाइल ईथर में 111 डिग्री होगा, ठीक है। तो यहाँ क्या आ जाएगा ऑर्डर, सबसे ज्यादा बॉन्ड एंगल होगा सी का, फिर नेक्स्ट बी का और फिर नेक्स्ट ए का, ये हो जाएगा C greater than B greater than A. Question number 83 का करेक्ट आंसर सेकंड। नेक्स्ट बेटा जी क्वेश्चन नंबर 84, 84 में देखना एल्कीन का रिएक्शन BH3 और H2O2OH minus के साथ करवा रहे हैं, तो यहाँ कौन सा रिएक्शन होगा, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा। और हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन में H2O का एडिशन होगा डबल बॉन्ड पर, कौन से रूल के अकॉर्डिंग, एंटी मार्कोनिकोव रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है। और एंटी मार्कोनिकोव रूल के अकॉर्डिंग डबल बॉन्ड का एडिशन करेंगे अपन, तो यहाँ प्रोडक्ट क्या बनेगा, C S two, C S two O H, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 84 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 85। देखना बेटा 85 में एल्कोहल कंपाउंड है, उसको प्रोटिक एसिड के साथ हीट कर रहे हैं, और एल्कोहल को प्रोटिक एसिड के साथ हीट करते हैं तो डिहाइड्रेशन होगा, और डिहाइड्रेशन होगा तो यहाँ ये ई वन मैकेनिज्म को फॉलो करके प्रोडक्ट बनेगा, और ई वन मैकेनिज्म को फॉलो करके प्रोडक्ट बनेगा, तो यहाँ ये एल्किन प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट केस में अपन बात करें, ये ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड और सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, तो उस केस में यहाँ डाइओल प्रोडक्ट बनेगा और दोनों OH ग्रुप का एडिशन होगा वो सेम साइड से होगा, यानी कि यूँ बोल दूँ सिन एडिशन होगा, तो ये डाइओल प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। अब ये जो डाइओल प्रोडक्ट बना है, ये डाइओल प्रोडक्ट में प्लेन ऑफ सिमेट्री है और more than one chiral centre है, तो ये कौन सी फॉर्म में आ जाएगा, मीजो कंपाउंड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर 85 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना बेटा, which of the following is an analgesic. तो एनाल्जेसिक इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है, पेनिसिलिन है, एंटीबायोटिक है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, एंटीबायोटिक है, क्लोरोमाइसिटीन है, एंटीबायोटिक है, नोएल्जिन है, ये बेटा एनाल्जेसिक है, ठीक है। ये पेन किलर की फॉर्म में यूज करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एनाल्जेसिक हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 86 का correct answer 4। Next question number 87, question number 87 देखना बेटा, नाइट्रो ग्रुप है, नाइट्रो कंपाउंड है, और नाइट्रो कंपाउंड का रिएक्शन आयरन प्लस HCl के साथ करवा रहे हैं, तो आयरन प्लस HCl है वो NO2 group को रिड्यूस करेगा, और NO2 group को किसमें रिड्यूस करेगा, NH2 में, ठीक है, NH2 में रिड्यूस हो जाएगा। फिर नेक्स्ट केस में इसका एसाइलेशन हो रहा है और इसका एसाइलेशन होगा एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ पायरिडीन की प्रेजेंस में करवाएंगे तो यहाँ एसाइलेशन हो जाएगा NHCOCH3, ये एसाइलेशन होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट ब्रोमीन, ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं तो ब्रोमिनेशन हो जाएगा इसका, ठीक, ब्रोमिनेशन हो जाएगा और ब्रोमिनेशन से ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर जाएगा, ऑर्थो और पैरा पे अटैक कर जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट केस में इसका हाइड्रोलाइसिस हो रहा है और हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो नाइट्रोजन की साइड में HCOOH, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा एमिनो ग्रुप में, ठीक है। फिर next NNO2 plus HCl, ये एमिनो ग्रुप का क्या करेगा, डाइएजोटाइजेशन, और डाइएजोटाइजेशन करेगा तो ये डाइएजोनियम ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा और डाइएजोनियम ग्रुप में कन्वर्ट होगा, फिर उस H3PO2 है उसकी प्रेजेंस में इसका रिडक्शन हो जाएगा और रिडक्शन होगा तो यहाँ H attack कर जाएगा फाइनली, और ये correct answer second. Question number 87 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, second. Next, select the structure of chromium complex formed when the toluene react with chromyl chloride. देखना बेटा, ये टोलुइन कंपाउंड है, इस टोलुइन कंपाउंड के केस में अपन रिएक्शन करवाएंगे क्रोमिल क्लोराइड के साथ, CrO2Cl2, ठीक है। क्रोमिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाएंगे और फिर उसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो बेंजल्डिहाइड बनता है, इसको अपन इटार्ड रिएक्शन कहेंगे, ठीक है। अब यहाँ जो इंटरमीडिएट बनेगा मिड स्पीसीज में तो ये OCrOHCl2 में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ क्वेश्चन नंबर 82 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, third. Next question number 89, question number 89 देखना, number of lone pair of electron present in melamine. तो मेलामाइन में देखना बेटा, ये मेलामाइन का स्ट्रक्चर हो जाएगा, ये मेलामाइन का स्ट्रक्चर हो जाएगा यहाँ, ठीक है। इस मेलामाइन के स्ट्रक्चर में अपने को लोन पेयर देखना है, ठीक है, तो लोन पेयर कितना हो जाएगा, या नाइट्रोजन एटम पे लोन पेयर है, या नाइट्रोजन एटम पे लोन पेयर है, और यहाँ नाइट्रोजन एटम पे लोन पेयर है, यहाँ नाइट्रोजन एटम पे लोन पेयर है, और यहाँ नाइट्रोजन एटम। तो टोटल कितना लोन पेयर हो गया मेलामाइन में, 6। तो क्वेश्चन नंबर 89 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। ठीक है, ठीक है। Next question 90, which of the following statement is not true about glucose. ठीक है, तो ग्लूकोज के स्ट्रक्चर की बात करें अपन, तो ग्लूकोज कंपाउंड का स्ट्रक्चर हो जाएगा CHO, ग्लूकोज कंपाउंड का स्ट्रक्चर हो जाएगा CHO, CHOH for CH2OH। ठीक, तो देखना बेटा इसमें एल्डिहाइड ग्रुप है तो एल्डो हो गया, और 6 कार्बन एटम है तो एल्डो हेक्सोज हो जाएगा। तो ये करेक्ट स्टेटमेंट हो गया ग्लूकोज के रिगार्डिंग। नेक्स्ट केस में रेड फास्फोरस HI के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो ये रेड फास्फोरस और HI है, ये रिड्यूसिंग एजेंट है, और ये रिड्यूसिंग एजेंट है जो ग्लूकोज को किसमें रिड्यूस कर देगा, हेक्सेन में। 6 कार्बन एटम की स्ट्रेट चेन बनेगी, एन हेक्सेन प्रोडक्ट बन जाएगा। Second statement, on heating with red phosphorus plus HI it form N hexane, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। नेक्स्ट थर्ड स्टेटमेंट देखते हैं, it is present in furanose. तो देखना बेटा यहाँ जो ग्लूकोज का आप साइक्लिक स्ट्रक्चर देखेंगे तो ग्लूकोज के साइक्लिक स्ट्रक्चर में जो रिंग है वो रिंग पायरेनोज की रिंग होती है, पायरेन रिंग होती है, तो पायरेनोज होता है, फ्यूरानोज फ्रक्टोज में होता है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ठीक है, तो which of the following statement is not true about glucose, तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा, थर्ड। ठीक है, तो देखना बेटा आपने, अ, टेस्ट पेपर अटेंड किया है, ठीक है, तो डेफिनेटली पेपर अच्छा हुआ होगा, फिर भी उसमें कोई डाउट है तो आप इस VIDEO SOLUTION के थ्रू आप उन डाउट्स को क्लियर कर लें। ठीक है, थैंक यू बेटा।